bandar baant. चमेली हिरन मनमोहक जंगल में रहती थी। एक दिन वो नदी के किनारे पानी पीने गई। नदी के किनारे उसे एक रोटी दिखाई दी। रोटी देखते ही उसे खाने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन पीछे से खोजू खरगोश की आवाज आती है, रुको रुको, ये मेरी रोटी है, इसे मैं खाऊंगा। चमेली ने कहा, अच्छा जी, बड़े आए, अगर तुम्हारा है तो ये नदी के किनारे कहाँ से आया और अभी तक तुमने इसे खाया क्यों नहीं? खोजू ने कहा, मैं जरा गाजर लेने गया था, मुझे रोटी के साथ गाजर खाने में बहुत मजा आता है। मजा आता है तो रोटी साथ क्यों नहीं लेकर गए, यहाँ क्यों छोड़ दिया था? चमेली ने गुस्से से कहा। खोजू ने कहा, वो दरअसल मैं जल्दी में था। देखते ही देखते दोनों का झगड़ा बढ़ गया। चीकू बंदर चुपचाप पेड़ के पीछे से दोनों का झगड़ा देख रहा था। उसकी भी नीयत रोटी में लगी थी। अचानक उसे एक तरकीब सूझी। वो हिरन और खरगोश के पास गया और कहा, अरे अरे, ये क्या कर रहे हो? एक रोटी के लिए इतना झगड़ा। चमेली ने कहा, रोटी पहले मैंने देखी थी, इसलिए मैं इसे खाऊंगी। खोजू ने कहा, पहले मैंने इसे नदी के किनारे देखा था, इसलिए इस पर मेरा हक है। चीकू ने कहा, झगड़ने से कोई फायदा नहीं, मैं अभी इस रोटी के बराबर टुकड़े करके तुम दोनों में बांट देता हूँ। चमेली और खोजू को ये बात सही लगी। चीकू तेजी से अपने पेड़ पर से एक तराजू लेकर आया। रोटी के दो टुकड़े करके दोनों तरफ एक एक टुकड़ा रख दिया। एक टुकड़ा अधिक बड़ा था, इसलिए तराजू उस तरफ झुक गया। चीकू ने जल्दी से उस रोटी के टुकड़े में से एक छोटा टुकड़ा तोड़कर खा लिया और कहा, ये टुकड़ा अधिक बड़ा था, अगर मैं किसी को देता तो दूसरे के साथ बेईमानी हो जाती। इस तरह चीकू मजे मजे से धीरे धीरे रोटी खाने लगा। कुछ देर बाद रोटी का छोटा सा टुकड़ा बचा। चमेली और खोजू ने कहा, चीकू भैया, अब आप रहने दो, ये जो रोटी का टुकड़ा बचा है हमें दे दो, हम दोनों इसे आपस में बांटकर खा लेंगे। चीकू ने गुस्से से कहा, मुझे अपना नौकर समझा है क्या? एक तो तुम लोगों की मदद करो, दूसरा मुझे कुछ भी ना मिले। मैंने जो इतनी मेहनत की है उसके बदले ये बचा हुआ रोटी का टुकड़ा मैं खा लेता हूँ। इतना कहकर चीकू झट से वो बचा हुआ रोटी का टुकड़ा भी खा गया। तो इस कहानी से हमने सीखा, दूसरों से सहायता मांगने से पहले अपनी समस्या का समाधान खुद करना चाहिए।